अली एक्तर मेमरियल नाइज दिर्किर पढ़ती होगी ता चली अब मैं जारा होगी आगे का गोदे का हाल ताकिन ममानी बिल्कुल तयार है कमेंटरी करने के लिए चली दोस्तों मुकाबला शुरू हो यह आयाज कासिम बाबु गेत हवा में नीचे अभी बुस्मानी यहाँ यह पहला दिकित पहले ही सफलता आयाज की होबसुरत गेत बाजी और कासिम बाबु आउट कराल दिये गए पहला जटका लगता हुआ शाइन पेंटिंग वर्क्स जिसके आनर दानिश कामरान खान है इनका शुक्रिया विंटो कैविन्स काशिप खान यह सबी फाइनेंसरों के नाम लिए जा रहे हैं इम आई मुंबरा इंडियन्स कैसे आनर नाति खान मस्य भाई एवन इंजिनियर्स जिसके आनर है आकिप खान प्रिंट प्रिंट प्रोसेस यासिर शुक्रिया जिनकी तरफ से हर मकाबले में मैना अब्दमाईश का अभाद दिया गया अब आ रहे हैं अकबर खान एके फोर पिछले मकाबले में बहुत प्यारी बल्ले बादी किया ताइस खेलारे ने अपनी हाफ से तुरी मुकमल किया था आज देखते हैं क्या खुशकर देखाते हैं एके ग्राफिक्स अमजद अजमल खान जिसकी प्रांच कुर्ला मुंबई में है सदफ कार्मेंट जातिफ खान आदेलिकेंट हाउस बिलरिया हारिस एक्वा ट्रेडर्स आरशद खान जैनुलाब्दियन और टीपो तानिश और बबलो घुबंडी ये पट की हुई ये दवाजिया और पिर कहीं न कहीं ये इनामा रहा है कि रहियान आलम की तरफ से अगर आयास अकबर खान को आउट करते हैं तो फिर पांच सो रुपा की नाम दिया जाएगा नदीम अख्तर तवाब खान शारिक ताता सर्रार खान मुंबई रेल्वे शारिक शम्मू शकील खान और कॉलिटी पबलिक स्कूल शुक्रिया इन सभी लोगों का जोनों ने मुकाबले को फाइनस किया चलिए मुकाबले के तरफ बढ़ा जाए तो इसकोर दोस्ता यहां पर एक रन दिना बाफ की होगा एक विकेट के नुक्सान पर इसकोर एक रन पहले ओवर की गेदबासी जारी पाच पलस पाच ओवर काई हुए मुकाबला ग्रांड फिनाले चैंपियनशिप खिताबी जंग मगर जाने चली जाती है स्करदारी बचाने में इस्करदारी बचानी की जंग हो रही है आसम गड़ा और नसीर पूर के दरम्याद और यहां पे आसीम ये गिर हला में नीचे घल्टी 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 की अपनी मस्थी की शाम मत देना तोस्तों को ये काम मत देना जिनको पीने के कुछ तमीज नहो उनके हाथों में चाम मत देना चलिए आयाज इस मरतबा सीद्य बल्ले से खेलना चाहा एक रन मिलेगा यहां पर इस एक रन को जोड़ दिया जाए तो इसको और तीन रन एक तरफ अलफा कलाप इस्टोर लाइंस हेल्प कमेटी आजम गल दोसरी तरफ एटी ग्राफिक्स के क्यार मसीर पूर ये रिवर सेट लेकिन आयाज काथी सुंदर गेदबाजी का परिशे देते हुए आज इनको जड़ा सा मजबूर किया इस गेद पर इस मकाबले में जो आरगनाइजीन कमेटी के जो नौजवान है मिर्जा तीक के सरवराही में अलीशान शाहान यासिर हारिस अबुजर सोनु शहजाद आरिस नहाल अफनान अब्दुल्ला अलमास अनस अस्पर फैसल सलीम औरंगसेब अदनान फैसान और अहमद खान शुक्रिया इन सबी नौजवानों का इसका अन्जाम नाकामी कि अधी भाई जारग मार दियुक्त प्यारी कि इत्बासी हमसा बिलाजिया अगंज में मैं आप दो फाइनल मैच चुना गया इस खिलारी को और आयाज को मैं आप टोर्नमेट चुना गया अलेकुम सेलाम हम्जा पर्लो ना शुरू किया विल्क प्रफड़ गया दो ही दिन और यह घुमावदार गे दबासी कस्वा माहूल के उपर से थड़ मैं की जाने ब्रवाना तो लिख भाई के सब्सक्राइए दोस्त भाई यह स्कोर बलता हुआ चार रन एक लिकेट के नुक्सान पर यह दो दिन दो दिन का मैंच था तो नसर भाई बराय महरबानी आप पहले रिक यह फाइनल का मुकावदा और फिर इस तरह से यह कारवाई आगे है बहाई जा रही हम्जा है गेदबास और यहां पे क्या खुबसूरत तरीके से परहार किया आसिम ने गेद को देखा भापा उसके बाद लेक साइब की दिशा में यानि जो इसकार लेगर लांग लेक के दर्मियान की जो जगा है वहाँ पर सप्लाई कर दिया अब यह सलाम आप पोन करके बोल दीजेगा बाई है मेरबानी दोड़ा समझे पूरी राख रागए चाहरा बन चुके हैं जेद तरती हुई बांडरी लाइन के बाहर चेह रोनों की सुरत में तो उस तरह से अगर टोटल स्कूर दिखाए वहाँ तो तस रन एक लिगेट के नुक्सान पर हमजा दोसरे वर की गेदवाजी के तर्मियान गेद को लेकर दाओड़ना शुरू किया विद्व पर गए और प्यूटिफुल शाट लेकिन इसने पहले यहां पर लपक लिए गए लेकिन ये कैश भी मिस हुआ गल्पी गल्पी इस तरह के गल्पी कहीं आजमबर के जिद्दगी की शाम न कर दे बहुत बड़ा रिकेट था आसिम खान का लेकिन नाकामी लगी हाथ आजमगर के हमजा एक मरतबा पिस अक्बर के सामने क्या पिष्टरीन यार क्या जबर्दस्त गेदबासी तप्पा खाने के बाद उच्छाल के साथ तर्मिंग भी गेदबासी बहुत बहुत मने कहा था कि इस खिलाड़ी को भी लगेदबास करा दिया गया था आज कहीं न कहीं वही तिहास गहराने के लिए तैयार लेकिन सामने कालिया थी अकबर खान इस मर्तबा सही तरीके से बल्ले पर आई नहीं लेकिन सप्लाई कर दिया है लेकिसाइद की दिशा में वहां एक मिला और इस एक की मदस्ते स्कोर परता हुआ धीरे धीरे बारारन तो अलो कान ट्रेविस हजुमरा सर्विस शुक्रिया आपका ओवर की समापती का एलान तो पर की समापती पर टोटर इस खोर यहां पर बारान तो दोस्तों अश्रभपोर के सभी नौजवानों का शुक्रिया उन सभी नौजवानों का जुनों ने स्टोर्नमिट को कराने के लिए सर अधर की बादी लगा तार दस बारा दिनों तक मेहनत करते रहे मिर्जा पीक की शाहान यासिरा हारिस अदूसर सोनु जहजाद आरिज निहाल अफनान अब्दल्ला असपर अनस वैसल सलीम औरंज जेब अधनान पहद पैसान अहमद खान इन सभी लोगों का शुक्रिया और साथ में तलहान औरुपीन पूरे फैशन गार्डन मेंस कलेक्शन दफ्करी कामप्लेक्स तकी आसम गरिस मुकाबले में ट्राफिक प्रोवाइट की गई है बिश्ट बॉलर की इस मर्तबा सब्राया बगावत पर और ये नीचे अपिजब अपने बाहों में ले लिया है अकबर खान का ये विकेट पूरी तरह से हाथिस अब्दुल्ह के दस्तानों पर अब क्या होगा अब क्या होगा दोस्तों कि प्यार जुका नहीं आधी के सामने परवत ने सर जुका दिया माजी के सामने आलम रहियान का जो पाश स्च्ट रुपे की नाम था ये आयास के हवाले किया जाएगा अब बासिन से में फाइनल का हीरो बाबा जुबैर साथ जिनके जो इनके वाली तो मुहतरम है ये काफी देख पूरी रात वो मुकाबला देखते रहे और पप्पो भाई की तरस से भी नाम आया उनके अधर पर जाके बासिन ले लेंगे एक हजार उपे की नाम है तो दो लिकेट के लुक्साम पर अब तक यासिर अगर बात की जाए स्कोर की तो यहां पर बारा रन तीसरा वर परगती पर अलपा कला टिश्टोर लाइन्स हेल्प कमेटी आजमगर कभी खुश्यों चले आयाज ये पुल्टा से गेद आजमगर क्रिकेट के मेटी जिसका दुनिया दे मकसद जिसका अवले इंट यही है कि आजमगर से साफ सित्रे क्रिकेट को आगे बढ़ाया जाए लीगल तोर पर क्रिकेट खिलने वालों को आगे बढ़ाया जाए तकि वो आगे जा करके अपना नाम रोशन करें कुछ बन करके दिखाएं यह देखा लिखा है इसक्रीनिया लिखा है कुछ पाँच ओवर का है तोर हराद पहली इनिंग और यह तीसरा ओवर यह इस मरतबा बल्ला चलाया आगे बढ़ा करके आसिम ने और गेद गई सीधा काउ कॉर्णर गिशा में यहाँ छे रणों के लिए आइक भी बड़े मुकाबले का स्टार खिले अब पलेएर कहा जाता है प्ले मुकाबले में एक छलारी चलगा इसना करता है और जब यह घलारी अगर चला गया तो बड़े-बड़े नहीं देखा हमने भी उसे मुड़कर दुबारा नहीं देखा होटो पे तुम्हारे जो गुलनार हवी है तुमने कोई हालाग का मारा नहीं देखा यह रात पर यह टीम इंदेजार करती रही कब इनका मुकाबला है कब सेमी फाइनल होगा और आज आसिम कभा दिकित यह पात्रों नहीं सरन्द आयाज एक मरतबा सिर्फे तैयार वहां क्या बेहती अच्छी गिर्बासी दोस्ता इस तरह की गिर्बासी बिलकुल यहां पे फाइनल मकाबले में कहीं में कहीं आजमगर को आगे बढ़ाने का काम कर रही है लेकिन यह नसीर पूर है कभी भी बगावत कर सकती है यह बासिम है शारोख है इस्टार खेलारी है दोनों पाच और गाए अनिल भाई पकल लिए उतन तब तरह अपर तबख रहाए इस्टाइक पर शारोख हमजा एक मरतबा फिर ते तैयार की तरफ से चौटावर लेकर कोटे का दोस्ता वे लोग फूर्टा सगेद पीछे मवजूद खेला रही असानी के साथ पिल्ड किया एक रण मिलेगा और इस एक रण की मदद से स्कूर एक कैसर अमीग परधान हाफिस जहागीर सहाब गालिक चेशा उनके लावा और भी हमा कि लंद्व चेशा भी हाँ पर मवजूद है यह देखिए विकेट कीपर यहना दीव उस्मानी के सर के उपर से गेत तर्फित तर्फित हर्मेंज की जानिव और अस तरह सी एक अब इस एक रन की मदद से स्कूर 25 रन कश्मा माहुल बेंतहा शुक्रियादा कर रहा है आपका अच्छरफपूर का यह गाउं अब बेटे बाले याए हम्जा ये गेद हवा में नीचे आयाज और यहां तारे के साथ है आयाज में आउट का इशारा आया अब बाइर का फैसला आउट इस तरह से एक और बाले के दिए शारो खान के रूप में गिरता हुआ नसीरफपूर अब यहां से ज़रा कोशिए बादर में की कोशिश करें इसकोर की दोस्तों बात की जाये तो बाइस रंड चार विकेट के नुफसान पर अब अपिकुर्रह्मान बूबती हुई नया को अपिकुर्रह्मान और बासिम का क्या सहारा होगा क्या नसीरफपूर इस मुकाबले के साथ कोश बढ़ा उलेट धेर कर सकती है क्या इस मुकाबले का जुगराफिया बदल सकता है क्या यह मुकाबला किस करवर जाएगा यह सारी कहानी अब वक्त के गर्ब में छुपी हुई है यह मुकाबला अपने मन्सिल के आखरी मरहादे की तरफ गामजन इस दूप में यह चुपी जंख सर्दारी बचाने की यह कहानी हम्जा बहुत ही प्यारा गेंदबास वाइट का इसारा अधिकर रह्मान बासिम अगर अच्छता लगाएंगे तो जाहिज भाइन अधिकर के दरफ से इसारी से की नाम आएगा बाराल यह एक रन यह भी बहुत जरूरी है यह थीरे थीरे बूद्बूद्बूद्ध समंदर बन जाता है लगातार भुदों का गिरना यह कहीं न कहीं मजबूती के सकता है नसीर फूर्टीम को स्कूर की बात की जाए चौबिस रन चार विकेट के रुकसान पर चौबिस रन अच्छी गेद बाजी तखपा खाने के बाद पूरी तरह से बासिम को चगमा देती है हम्जा उम्र कम लेकिन फोबी परवर्दिगार ने किरकेट की सलाहियत को पूरे बदन में कोट कोट कहिए देखिए हम्जा हम्जा आज लगातार इसी बात का पैगाम दिया जा रहा है कि किसी जुल्फ को सदा दो किसी शख्स को बुलाओ बड़ी धूप पर रही है कोई साइबा नहीं है उन्हीं पत्थरों पे चलकर अगर आसको तो आओ मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है इसकोर की बात की जाए दोस्तों तो 24 रनों पर चार वर के समाफ होने के बाद 24 रन ये आखरी वर आखरी वर अब अताबर दोर दल्ले बासी करनी होगी अब नसीर पूर आजाए अपने पुराने अंदाज में तो नई आधी नई कश्टी नया तूफान पैदा कर एक नए का इंतेजार किया जा रहा यहां पर और कहीं नगई जाही राजमी भी दूआ कर रहे हैं कि एदस्तियार्जू मुझे मन्जिल की आस्ते मेरे ठकन को गर्दे सफर का ले पास दे परवर्दिकार तूने समंदर तो दे दूए अब मेरे खुशक होटो को सहरा की प्यास दे जी हाँ यहाँ यहाँ अभी खुश्मानी इस मर्तबा प्रते कैस लपकने में काम्याँ यह पहद पहद आते ही सफलता दिलाया एक और खिलाडी को यहां पे पवेलियन लाटाने का काम अब मैं देख रहा हूँ कि हाशी यह तैयार आगे का काफिला आगे बढ़ाने के एक तरफ पासिम एक तरफ हाशिम यह तोनों भाई मैं देख रहा हूँ कि कहीं न कहीं पापा सुबैर सहाब इस मुकाबले को लेकर के लगातार तौा करें होंगे कि एलाही आप रूरू रखना परा नासुक समाना है इस नाजुक परिस्तिती में स्कोर की अगर बात की जा तो रुका हुआ चोपिस रनों पर प्री बोर से पूटा प्री पाइनल का यहीरो फाइनल में क्या धंमाल मचाएगा आजमगर किरकेट कमेटी एसी सीची के हूल आफ-रेकलेशन के इसाथ से ये मकाबला पहुत ही कामयाब रहा पूरे मकाबले में ना कहीं से कोई बास नजराई ना कोई तक्रार कुरी तरह से यह मुकाबला काम्याम हो यहां पर फ्री हिट और फ्री हिट पर इस तरह की गेदबाजी वागेतन यह अच्छे गेदबाज अच्छे गेदबाज की अलामत है याद रहें नसीर पर यह आखरी ओवर चल लहा है यह वाइट का इशारा जिशा से भटकती हुए इतबाजी तो नसीर पूर आप अपने परों को खोल दे कि जब समंदर में कष्टी लेकर आगए हो तो तूफानों से क्या घबराना कुछ पढ़ा करिए आखरी ओवर है यतनी गेदें बची है कुछ बड़ी बाउंडरी अगर आ जाएं तो कहीं नगें सम्मान जाना की स्कूर तो बनी सकता है फिर इसके बाद अच्छी गेदबाजी रही तो मुकाबला फस जाएगा ये देखिए बासिम इस मरतबायास के उपर से ये सप्लाई क्या च्छेरन और बई देर के बाद ये च्छेरन इस च्छेरनों की मदद से स्कूर अपने पाइदान पर चलगता हुआ 33 पाँच भिकेट के नुक्सान पर साहद लेकिन ये पासिम वार करना चाहते थे कहीं आ और लगा कहीं आ और अपने आप से ना खुश ना उमीद अदीब उस्मानी यहां यहां पर रुन आउट अधीब उस्मानी ने वहां पर अच्छी फिल्डी का मौझाहरा करते हुए रुन आउट कर दिया पुदोसो यह फाइनल का मुकाबला और इसकोर चाहती स्रण आरेज चलिए पहद एक मरतबा पर से तयार गेद बल्ले का कोई कांबिनेशन नहीं कोई ताल मेल नहीं मिलेगा एक रन तो उस तरह से स्कोर बरता हुआ 25 रन आजम गड़ यह तरकश की हर तीर को आजमा रही है आयाजा की सरबराही में इनकी रहनमाई में उनकी नमाइंदगी में यह तीम क्या परदशन करेगे किस तरह से नसीर फूर के सामने अपने गेम को शो करेगी यह तो पहली इनिंग चल लहीं है अभी दूसरी इनिंग का सिलसला आना बाकी है लाई उपर सभी लोगों का शुक्रिया यह दिकी पहली इनिंग जब खत्म हुई तो इस कोर की दोस्तों बात की जाए तो 35 बनाया 36 रनों का टार्गेट दिया है जो मदिकराओं की सुभान जो सुधी अरबिया से इस मकाबले को देख रहे हैं इसे इसी गाओं के मुल निवाथी इनका हम शुक्रिया आदा कर रहे हैं सुभान शेख जो सुधी अरबिया से इस मकाबले के साथ लगे हैं चलिए तो असरफ पूर के सबी लोगों का शुक्रिया दोस्तों यह जो नौजवानों की महनत है जिन नौजवानों की महब्बत है जिन नौजवानों के अरमान यहां पर पूरे होते नसरा रहे हैं अतीक मिर्जा इस अलाके का एक ऐसा नाम जो इन नौजवानों की रहबरी कर रहा था इस मकावने में अलीशान शाहान यासिर हारिस अबुजर सोनु शहजाद आरश शकील निहाल अफनान अबुद्ल्ला अलमास अस्पर अनस वैसल सलीम औरंगजेब खान अदनान खान वैसान खान अहमद खान उनके लावा दोस्तों इस मकावले को फाइनेंस कर रहे वाले लोगों के मैं ना प्राइन पेंटिंग वर्क्स जिसके आउनर है दानिश और कामरान खान जिंटो कैबिस काशिप खान जो कुर्ला से इस मकावले के साथ लगातार लगे रहे इम आई मुम्रा इंडियस कैपे आउनर नातिक खान मसूद भाई एवन इंजिनियर्स आकिब खान यादी उस्मा अधी उस्मानी मंबई इंडर 19 मंबई अंडर 16 रणजी कैम्प में ट्रेनिंग लेने वाला याद आउमान में अपने बेहतरीन गेम को शो करने के बाद आज कहीं नगे अशरफ पूरा अधुर में अपने मुकाबले के साथ एक ग्राफिक्स अमजद अजमल खान जिसकी प् स्प्रिंटिंग प्रोसेस के मालिक जोहर मकाबले में मैंना अब्दमाइश के अबाद दे रहे थे सबस्ट गर्मेंट आतिफ खान आदिल्टेंट हाउस दिलर्यागंज हारिस अक्वा ट्रेडर्स पीपू जैनुलाबदीर और्स्तिपू अरशद खान दानिश और बबलू नदीम अख्तर तुवाब खान शारिक काता जर्रार खान शारिक सम्मू शकील खान क्वालिटी पबलिक इंटर कालिज अशरफपूर ये वालिबाल का एक ऐसा गाउ कि अगर अशरफपूर की वालिबाल की गराम सबा के टीम बनाई जाए तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आस अज़ार इंडियन आर्मी सफ आरिफ ये सभी नौचवान पन्वीर हैं सिंटर बलाकर यह पहली गेंद आया नहीं बल्कि अधी बुस्मानी ने आजमगर पहुचाने का काम किया है जो बिल्कुल यहां पे पहली गेंद पर सोचा कि यहां वार किया जाए कि अन्जाम मुस्के हाथ है या आगास करके देख भीगे हुए परों से परवाज करके देख आतिफ का नाम झुट रहा था वाली बाल काएगा ऐसा ब्लागर से रियांस जैसे खिलारी को जिसने अपने ब्लाक के जरीए मजबूर किया था आतिफ की यह देखिए इस मरतबा डाउन दे ग्राउंड खेला है अग्बर मौजुद बहुत है अच्छी फिल्डिंग अगब आपका परधानपद के उम्मीद आया परधानपद पर जो इस मरतबा असरफ पूर के व्योंगों जारा चुने गए चलिए अगर जरासन निशाना बेहतरीन होदा तो पिर कहीं न कहीं दिकत हो जाती है आज के लिए और अभी मैं देख रहा हूं कि छट पर हमारे चार-पांच नौजवान ऐसे हैं जो छट से मुकाबला देख रहे हैं रभी यह क्या बात है कि इस बात की चलना हो रही है उपर हाँ यह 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 पख़़ो भाई यह जरा च्छतवालो जरा पख़़ो इस गेद को आयाज नहीं पलकी अदीव उस्मानी एक मरतबा प्रसे अपने बल्ले को लहराया खुशूरत सा शाट लगाया अदीव उस्मानी ने और बिल्कुल इसी बात का तैगाम दिया है कि जिसके लिए आजमकर जाना जाता है चलिए कासिम तो अदीव उस्मानी इस मरतबा डिफेंसियों अंदाज में क्लासिकल तरीके से शारुख ने वहाँ पर फिल्ल किया और पिर उस तरह से स्कूर पंदरहरन अब आयाज पहले ठीक ठाकते बहुत अच्छा के लिए ठीक है सब कुछ ठीक है लेकिन जब से शाद पर अपने चल्म सीमा पर आ गए हैं इंसान धेले ठाले लगता है लेकिन की आज तो कहा जाए अपने शबाब पर है कि इसमान जलक तरीके से आज ने एक रण चुड़ाया कि आज चार और में बीस रॉनों के आवश्यक्ता है चार और में बीस रॉन बने हैं यहाँ पर सोला रंच चार और में बीस रंच चाहिए अब आयाज शेख क्या यहाँ पर छक्का लगाएंगे क्या यहाँ पर कुछ अलग करेंगे या पिर अकबर ये अपनी गेद्बाजी के जरीए पर लिवाजों पर कुछ अंकुछ लगाने की कोशिश करेंगे चलिए आयाज तैयार और यहाँ पर रीवर सूप का इस्तेमाल करना चाहते थे बल्या कल्याम पूर की तरफ परहार करना चाहते थे लेकिन नाकाम रहे चलिए अक्बर खान तैयार आयास के लिए चलिए यहाँ पर डाट डॉल आजमगर किर्केट कमेटी के माध्यम से ये मकावला अपने मंजिले मकसूद पर गामजन दहाफ पाइशन गार्डन मेंस कलेक्शन शुक्रिया और ये गेद हवा में नीचे कोई खेलारी मौजूद नहीं एक रन इस तरह से स्कोर बलता हुआ थी ने दिरे सत्र रड़ उन्नाइस रनों की आवश्यक्ता है इप्तल्जोन शादाब खान च्छतवारा जिनकी तरफ से इस मुकामरे में ट्राफी प्रवाइब की गई वेश्र और लाउंडर की ट्राफी पिश्ट विकेट कीपर की ट्राफी जो है वेलकम धाबा चुमड़ी आजमगल की तरफ से और बेश्ट बॉलर की तरफ ट्राफी पैशन गार्डन मेंस करेक्शन इनका भी शुक्रिया और वहीं पे शुगार्डन शुबली सरकल पहार पोती रहा आजम गलम मुश्विक का भी शुक्रिया शुक्रिया आज इस मुकाबले के साथ उन्नैस रन उन्नैस रन अबदी हुस्मानी अकबर खान के सामने अच्छी एद्वाजी अकबर की एक रन मिलेगा यहां पे तीस रन और के समात्ती का एलान हुआ तलहा दौरा तलहा और मिर्जा तीक मिर्जाती कि इस मुकाबले का अरगराईजर इस मुकाबले का रुखे रमा इस मुकाबले का सम्हच्छक इस मुकाबले का आउजन करता और इनी के साथ अश्रपूर के नौजवानों का सफना था यहां के जवाओं का सफना था कि यह मुकाबला कामियाब हो अलहम्दुलिल्ला सुम्मा अलहम्दुलिल्ला ये मुकाबला दौत हग तक काम्याब नजर आया सोला रनों क्या वश्यक्ता तीन और सोला रन मुकाबला बिल्कुल आसान लेकिन ये नसीर पूर अगर यहां से क्या दूलिकेट अपने खाते में कर लिया तो कही न कही मुकाबला बीच मजधार में फस जाएगा मैंने देखा है मुकाबले को पलटते हुए अरे अधीब उसमानी इस तरफ लांग लेगा और पाइन लेके दर्मियान बल्ला चलाया चुमा है काम्याबियों ने कदम ये चार रन चलिए आसी चलिए भई अधीब उसमानी को यहां पे चलता किया अधीबी मुकाबले की रंगत बदल सकती है अश्रत पुर्वालों कि भी मैंने ये कहा था पे खिजवा की जरुभ उसी रंगत बदल भी सकती है भार आने की सुर्थ निकल भी सकती है अभी तो चात पे जा रही है अभी कॉमार की नियत बदल भी सकती है अधीब reality आउट होने के बाद अब हाथिश अब्तुल्ला करिश्माई बन लिबाद है जिम्मेदारी है अजाज और हाफिज अब्तुल्ला की चौबिस बन चुके हैं दोस्तों यहां पर बारा बारा रोनों क्या और आवश्यक्ता है हाफिज अब्तुल्ला चले यासिम अरे वाय आसिम क्या बढ़िया गेदवाजी यहां पे क्या खुब्सूर्ट लाइन लेंद्फ पर गेदवाजी कर रहा है यह खिला रही मुकाबला पूरी तरह से अपनी मज़िले मक्सूद पर गामसन रवा दवा मुकाबला यह आसिम वायाज यहां पे पहुंचाया है बल्या कल्यानपूर इस छके की मदद से स्कूर बलता हुआ एक तीसरन पाच रनों की और आवश्यक्ता है पाच रनों की आवश्यक्ता क्या छका लगेगा यहां पे यह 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 का है जी नहीं इस बात का एलान किया नसीर पुरवालों ने कि सित्ड़ याजम गड़ पे मगर सैवाने तजली है अक्सर जो सर्रा यहां से उठता है वो नए रियासम होता है अब जिम्मेदारी पहद की आयाज शिकार कर लिए गए आसिम दारा पाच रनों की आवश्यक्ता आयाज इस मुकाबले का बहतरीन खेलारी हाला की एमेस मेडिकल शुक्रिया डाक्टर फुरकान तुर यहां पे बल्ला चलाया है जरूर मिलेगा यहां पे चार रन यह चार रन और कहीं न कहीं आजम गड़वालों इस बात का पैगाम दिया कि मैं आजमी हूँ मैं आजमी हूँ है फखर मुझको की शहर मेरा वफा का गड़ है यहां के लोगों के दिल हसी है यहां के सोची अजीम तरहें जी हां मात्र एक रन क्या वश्यक्ता शुक्रिया इप्पल्फोन शादाब खान तकिया आजमगर मुश्पिक शू गार्डन उसायर पैशन गार्डन मेंस कलेक्शन साजिद भाई विलकंध हबा लजीज दर्बार हबा पहीम भाई और यहां पे अजीम आजीम आजीम आजी मुझस्सम नेता मिसन दोहजार शुपिस ग्राम परधान पत्के उम्मिद्वारा शरप्पूर सहीन का भी आगमन हो चुका है इस मुकाबले में काशिफ खान काशिफ सिंटो खुसोसी तोर से शुक्रिया यहां मिलिया से यहां बलाने के लिए शुरपूर के उन सभी नौजवानों का शुक्रिया चलिए यह मुकाबला यहां पे अभी बाकी है अभी बाकी है वाहरे नसीरपूर आखरी मरहले में भी हार मानने को तैयार प्रवाइब नसीरपुर के लोग अपने लिए तालिया बजा देया बहुत अच्छा आपने खेला तक बहुत बढ़ीया मकाबला खेला यह बात अलग है कि यह हार जीत को गेम का हिस्सा है और राश्री ऐसा लग रहा निए बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा दुस्तो अज़ाइब बिना किसी बहुत सक्राइब बिना किसी रिजिश के लिए लेवे नाजब गड़ अब सी दे चलते हैं प्राइज सेर्मनी की तरह थोड़ी देर में लाओ इस तरह का टौरामिट आपने बहुत कम देखा होगा जितने भी लोग इस तरह में लोग प्रें किस तरह से आपस में तरहें कौन आजमगड़ का का वर पोई नीजानता कि बड़िया तरहिके से अब बहुत अच्छा लगा दोस्तों इस मकाबले में लिर्जा अतीक साहब बुलकर अब यहां पर आजाएं चलिए भीया मिलते हैं पास